नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Rdewre में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे maruti Suzuki India limited company के बारे में, क्योंकि कंपनी जो है वो हरियाणा में एक न्यू यूनिट डालने जा रही है हरियाणा में, जहां पहले से ही उनकी दो यूनिट है, तो एक है गुरुग्राम और दूसरा मानेसर में। और यह जो अभी नई यूनिट डालने जा रही है वो सोनी सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में है, जिसको मनोहर लाल खट्टर ने 900 एकड़ का प्लांट प्रोवाइड किया है। यह काफ़ी अच्छी न्यूज़ है शेयर होल्डर के लिए कि कंपनी और एक यूनिट हरियाणा में डालने जा रही है, जिससे शेयर पे भी आज के दिन काफ़ी अच्छा असर दिखाई दिया है। न्यूज़ के चलते देख सकते हैं शेयर में सात पॉइंट अट्ठाईस परसेंट का अच्छा खासा आज के दिन जंप दिखा है। वही एक माह का चार्ट पैटर्न देखिए तो पाँच पॉइंट तेरह परसेंट की रिटर्न दिए एक माह में, एक साल में पंद्रह परसेंट की रिटर्न है। वही पाँच साल में देखें तो बासठ परसेंट के रिटर्न दिए पाँच साल में। मैक्सिमम का चार्ट पैटर्न भी देखें तो चार हज़ार पाँच सौ तिरपन पर तिरतालीस परसेंट के रिटर्न है। कंपनी ने अभी भी अपने ऑल टाइम हाई को टच नहीं किया है, अभी भी कंपनी अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ही नीचे है। कंपनी की बैलेंस शीट देखें और बैलेंस शीट में देखेंगे अपन reserve and surplus. Reserve and surplus 2017 से देखें तो छत्तीस हज़ार नौ सौ चौबीस, वही 2018 में बयालीस हज़ार चार सौ आठ, दो हज़ार उन्नीस में छियालीस हज़ार नौ सौ इकतालीस, दो हज़ार बीस में उनपचास हज़ार दो सौ बासठ और अभी देख सकते हैं 2021 में बावन हज़ार तीन सौ उनपचास। ईयर ऑन ईयर देख सकते हैं उनके रिजर्व में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है। लॉन्ग टर्म का कर्जा देखें तो तीन करोड़ के लगभग कंपनी के ऊपर लॉन्ग टर्म का कर्जा है। वही शॉर्ट टर्म बोरोइंग देखें, शॉर्ट टर्म का कर्जा तो चार सौ अट्ठासी करोड़ का कंपनी के ऊपर शॉर्ट टर्म का कर्जा है। वही कंपनी ने देख सकते हैं करंट इन्वेस्टमेंट किया है चार हज़ार आठ हज़ार चार सौ पंद्रह करोड़ का कंपनी का करंट इन्वेस्टमेंट है। और कंपनी के पास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट देखें तो तीन हज़ार सैंतालीस करोड़ का कंपनी का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है। मतलब शॉर्ट टर्म का और लॉन्ग टर्म का कर्जा जो है कंपनी नील करने के बाद भी कंपनी के पास अच्छा खासा कैश बचा रहेगा। फाइव स्टार कंपनी की बैलेंस शीट बोल सकते हैं, उतना कंपनी के ऊपर ज़्यादा कर्जा नहीं है। कंपनी का रेवेन्यू देख सकते हैं 2017 में अड़सठ हज़ार पिचासी करोड़ का था, वही 2018 में उनासी हज़ार आठ सौ नौ, दो हज़ार उन्नीस में छियासी हज़ार अड़सठ, वही 2020 में पिचहत्तर हज़ार छः सौ साठ और 2021 में देख सकते हैं सत्तर हज़ार तीन सौ बहत्तर। ईयर ऑन ईयर देख सकते हैं उनके रेवेन्यू में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हुई है, लेकिन 2020 और 21 में देखें तो कोरोना का काफ़ी ज़्यादा असर हुआ है। अभी भी कंपनी सेमीकंडक्टर का इशू कंपनी के ऊपर चालू है। कंपनी का नेट प्रॉफिट देखें तो नेट प्रॉफिट भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा जनरेट किया है। 2017 में देख सकते हैं सात हज़ार तीन सौ अड़तीस, वही 2018 में सात हज़ार सात सौ सत्रह, वही 2019 में सात हज़ार चार सौ चौरानवे, दो हज़ार बीस।
में पाँच हज़ार पाँच सौ उनसाठ, वही 2021 में चार हज़ार दो सौ बीस करोड़ का कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है। 2020 और 21 में कंपनी के प्रॉफिट के ऊपर भी काफ़ी अच्छा असर हुआ है। प्रमोटर्स के शेयर होल्डिंग देखते हैं। प्रमोटर्स के पास देखें तो छप्पन पॉइंट सैंतीस परसेंट शेयर है। डी के पास देख एफ I S के पास देखें तो बाईस पॉइंट बावन परसेंट शेयर है। वही डी I S के पास पंद्रह पॉइंट अंठानवे परसेंट शेयर है और पब्लिक के पास देख सकते हैं पाँच पॉइंट बारह परसेंट शेयर है। कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छा है, कंपनी ने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट भी जनरेट किया है, लेकिन सेमीकंडक्टर का इश्यू है 2019-20 में, जिसके कारण कंपनी ने अपना प्रॉफिट जनरेट नहीं कर पाई है। कंपनी के फाइव स्टार बैलेंस शीट है। इस कंपनी में आप इन्वेस्ट कर कर चल सकते हैं। अगर video अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.